हेलो फ्रेंड, नमस्कार। तो देखिए यहाँ पर कच्ची कच्ची अम्बी दिख रही होगी। देखने में मुँह में पानी आ गया ना आप सबके। तो हमारे यहाँ मंगल बाज़ार लगता है तो मैं यहाँ वहाँ से कच्ची अम्बियाँ ले आई। तो मैंने सोचा इसका अचार डालूँ, जो झटपट अचार जो बनता है वो डाल लेते हैं और 10-15 दिन तक वो चलता है। तो फिर मैंने यहाँ दो अम्बियाँ ले ली हैं और उनको छील लिया और अच्छी तरह ऐसे वॉश कर लिया, सुखा लिया और छील लिया। छीलने के बाद उसको ऐसे कट कर लेना छोटे छोटे पीसेस में। तो फ्रेंड्स, मंगल बाज़ार से मैं लाई थी और वैसे आप अचार लाओ तो कितना महँगा पड़ता है तो अपने घर का बना अचार एक तो साफ़ सुथरा भी होता है और अच्छा भी होता है, खाने में टेस्ट भी होता है तो और सस्ता भी पड़ता है। तो मैं यहाँ ले आई हूँ अम्बियाँ दो और उसका डाल रही हूँ अचार। छोटे छोटे पीसेस में यहाँ अम्बियों को कट कर दिया, उसके बाद ऐड कर देने हैं मसाले। मसाले में वही है काला नमक, सफ़ेद नमक और ऐड कर देना है मिर्च, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर। और देखिए यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ कलौंजी प्लस सौंफ को, मीठी सौंफ को। इनको दरदरा मैंने मिक्सी में पीस लिया और ऐड कर दिया। इसका अलग ही टेस्ट आता है, काफ़ी स्वादिष्ट लगता है अचार इस, इन दो इंग्रेडिएंट्स से। तो और ऐड कर देना है यहाँ पर तेल को, सरसों के तेल को, और अच्छी तरह मिक्स कर दिया। तो फ्रेंड्स, मुँह में पानी आ रहा है ना देख के। जब मैं ये वीडियो बना रही थी, जब ही मन कर रहा था कि मैं खा लूँ, पर मैंने कहा नहीं, पहले बना लेती हूँ फिर खाएँगे बाद में। तो देखिए फ्रेंड्स, ये आपने अच्छी तरह मिक्स कर लेना। और मैंने यहाँ सूखा जार था मेरे पास, तो मैंने उसके अंदर डाल दिया सारे अचार को और अच्छी तरह मिक्स कर दिया ताकि सारा मसाले आपस में अच्छी तरह मिक्स हो जाएँ। तो फ्रेंड्स देखिए हो गया तैयार चटपटा जल्दी बनने वाला, पंद्रह दिन तक ये अचार ख़राब नहीं होगा। तो कैसी लगी आपको रेसिपी? इसी के साथ bye bye, take care friends.